हाय एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों, Aadhar housing finance limited के आईपीओ की डेट्स आ चुकी है। आठ मई से दस मई के बीच ये आईपीओ ओपन रहेगा। तो इस वीडियो में हम दोस्तों इस आईपीओ के बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। अगर आप इस आईपीओ में इंटरेस्टेड है तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें और इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर दोस्तों इस आईपीओ की बात करें तो ये बुक बिल्ट इश्यू है तीन हजार करोड़ रुपए का। इसमें से दोस्तों हमें प्रेस इश्यू और ऑफर फॉर सेल का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा, जो कि दोस्तों इस आईपीओ के लिए काफी अच्छी बात है, क्योंकि दोस्तों जिस आईपीओ में ऑफर फॉर सेल और प्रेस इश्यू का कॉम्बिनेशन होता है वो आईपीओ काफी अच्छा माना जाता है। और अगर कोई केवल प्रेस इश्यू होता है तो वो उस आईपीओ के लिए पॉजिटिव पॉइंट होता है। तो यहाँ पर दोस्तों ऑफर फॉर सेल और प्रेस इश्यू देखने को मिलेगा और ये तीन हजार करोड़ रुपए का आईपीओ है, काफी बड़े साइज का आईपीओ है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके अलॉटमेंट के चांस भी ज्यादा होंगे। अगर आप सही तरीके से आईपीओ में अप्लाई करते हैं तो आपको डेफिनेटली अलॉटमेंट मिलेगा। इस आईपीओ की इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों ये आईपीओ आठ से दस मई के बीच ओपन रहेगा। इस आईपीओ का अलॉटमेंट होगा तेरह मई को। इस आईपीओ का रिफंड एंड डीमेट में शेयर आएंगे चौदह मई को और इस आईपीओ की लिस्टिंग होगी पंद्रह मई को। और इस आईपीओ में आप यूपीआई मैंडेट दे सकते हैं दस मई को पाँच बजे तक। तो इसका पेमेंट आप दस मई को पाँच बजे तक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसका पेमेंट एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। प्राइस बैंड की बात करें तो तीन सौ से तीन सौ पंद्रह रुपये पर शेयर का प्राइस बैंड यहाँ पर रखा गया है और इन शेयर्स की जो फेस वैल्यू है वो दस रुपये पर शेयर है। और इस आईपीओ में लोट साइज सैंतालीस शेयर्स का है, यानी कम से कम आपको सैंतालीस शेयर्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। आईपीओ का टोटल इश्यू साइज तीन हज़ार करोड़ रुपए का है और इसमें से दोस्तों हमें हज़ार करोड़ रुपए का प्रेस इश्यू देखने को मिलेगा और दो हज़ार करोड़ रुपए का ऑफर फॉर सेल देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों ऑफर फॉर सेल और प्रेस इश्यू का एक अच्छा कॉम्बिनेशन देखने को मिल रहा है। हालांकि दोस्तों ऑफर फॉर सेल थोड़ा सा ज्यादा है, दो हज़ार करोड़ रुपए है और प्रेस इश्यू यहाँ पर हजार करोड़ रुपए है। प्रेस इश्यू से जो हजार करोड़ रुपए का फंड यहाँ पर कंपनी रेज करेगी वो फ्यूचर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज कर सकती है, कंपनी कभी भी उसको काम में ले सकती है। और यहाँ पर ऑफर फॉर सेल के थ्रू जो फंड आएगा वो दोस्तों डायरेक्टली प्रमोटर्स को जाएगा, क्योंकि प्रमोटर्स अपनी यहाँ पर शेयर होल्डिंग सेल करेंगे। तो ये दोस्तों कंपनी के लिए यूजफुल नहीं होने वाला है। यहाँ पर दोस्तों एम्प्लॉइज के लिए डिस्काउंट भी अलाउ किया गया है तेईस रुपये पर शेयर का। तो अगर आप इस कंपनी के एम्प्लॉय है तो आप एम्प्लॉय कोटे से भी इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। आपको यहाँ पर तेईस रुपये पर शेयर का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। आईपीओ की लिस्टिंग बीएसई और एनएसई पर होगी और इस आईपीओ में रिटेल के लिए पैंतीस परसेंट का कोटा है और एचएनआईज के लिए यहाँ पर पंद्रह परसेंट का कोटा है। तो रिटेलर्स के लिए अच्छा कोटा देखने को मिल रहा है। तीन हजार करोड़ रुपए का आईपीओ है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा डीमेट अकाउंट से अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों डेफिनेटली आपको अलॉटमेंट मिल जाएगा। एक से ज़्यादा में भी आपको अलॉटमेंट मिल सकता है, क्योंकि बड़े साइज का ये आईपीओ है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सोच समझकर एप्लीकेशन लगानी है, लेकिन दोस्तों एक पेन नंबर से आपको दो एप्लीकेशन नहीं लगानी है, इस बात को ध्यान में रखना है। आईपीओ में इंपॉर्टेंट लोट साइज की बात करें तो रिटेल के लिए मिनिमम एक लोट है, जिसमें आपको सैंतालीस शेयर्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। चौदह हजार आठ सौ पाँच रुपये का अमाउंट ब्लॉक होगा। एस एच एन आई कैटेगरी की बात करें तो मिनिमम फोर्टीन लोट है, छह सौ अट्ठावन शेयर्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और दो लाख सात हजार दो सौ सत्तर रुपये का अमाउंट ब्लॉक होगा। बिग एच कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों बिग एच कैटेगरी के लिए मिनिमम 68 लोट्स है, इकतीस सौ छियानवे शेयर्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और 10 लाख रुपए से ज़्यादा का अमाउंट यहाँ पर ब्लॉक होने वाला है। दस लाख छः हज़ार सात सौ चालीस रुपये का अमाउंट ब्लॉक होगा। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप अलग अलग कैटेगरी में आईपीओ अप्लाई करना चाहते हैं तो इन लोड साइज के हिसाब से ही आपको आईपीओ में अप्लाई करना है। लेकिन दोस्तों आपको दो कैटेगरी में एक साथ आईपीओ अप्लाई नहीं करना है। एक डीमैट अकाउंट से केवल आपको एक ही कैटेगरी में आईपीओ अप्लाई करना है। अगर दो कैटेगरी में आप अप्लाई करेंगे तो आपकी दोनों एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी, उनमें आपको अलॉटमेंट नहीं मिलेगा। तो इस बात को दोस्तों आपको खास तौर पर ध्यान में रखना है। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के बारे में बात करें तो यहाँ पर दोस्तों इस कंपनी की शुरुआत हुई थी 2010 में और दोस्तों ये कंपनी एक हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है जो कि दोस्तों लोअर इनकम सेगमेंट को टारगेट करती है, यानी जो लोअर इनकम वाले लोग हैं उनको ये company housing finance services provide करती है। और यहाँ पर दोस्तों इंडिया की जो टीयर फोर और टीयर फाइव सिटीज है इनमें इस कंपनी की ब्रांचेस देखने को मिल जाएगी। वहां पर दोस्तों ये फुल्ली एक्टिव है, वहां पर ये कंपनी ज्यादातर अपना काम करती है। और कंपनी के प्रोडक्ट्स की बात करें तो कंपनी के पास variety of mortgage loan products हैं। इसमें दोस्तों residential and commercial property purchase के लिए ये लोन देती है, कंस्ट्रक्शन के लिए लोन देती है, होम इंप्रूवमेंट के लिए लोन देती है एंड एक्सटेंशन के लिए ये कंपनी लोन देती है। और इस कंपनी के नेटवर्क की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों इस कंपनी के पास वास्ट नेटवर्क है, चार सौ इकहत्तर ब्रांचेज है, इनमें दोस्तों 91 सेल्स ऑफिसेज है और ये ब्रांचेज इंडिया के 20 स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज में है, जहां पर दोस्तों 10,926 पिन कोड्स को थ्रू आउट इंडिया टारगेट किया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी का नेटवर्क काफ़ी बड़ा नेटवर्क है, काफ़ी ब्रांचेज आपको इस कंपनी की देखने को मिलेगी और यहाँ पर दोस्तों काफ़ी सारे पिन कोड्स को ये कंपनी टारगेट करती है, जहां पर ये अपनी सर्विसेज को ऑपरेट करती है। और इस कंपनी के एम्प्लॉयज की बात करें तो कंपनी के पास फिलहाल छत्तीस सौ पचानवे एम्प्लॉयज है। तो यहाँ पर दोस्तों एम्प्लॉय भी काफ़ी अच्छे हैं और यहाँ पर दोस्तों इसकी एक सब्सिडरी कंपनी है, उसके पास भी अठारह सौ इक्यावन एम्प्लॉयज की टीम है। तो एम्प्लॉय के मामले में भी दोस्तों काफ़ी अच्छी कंपनी दिख रही है और यहाँ पर दोस्तों कंपनी का कस्टमर बेस भी काफ़ी अच्छा है। तो इस प्रकार दोस्तों कंपनी एक हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है जो कि दोस्तों लोअर इनकम सेगमेंट को टारगेट करती है, लोअर इनकम वाले लोगों को हाउसिंग फाइनेंस सर्विसेज प्रोवाइड करती है। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के फाइनेंशियल्स को देखें तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2021 से 2023 के बीच में कंपनी की जो टोटल असेट्स है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगातार बढ़ रही है। रेवेन्यू दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं लगातार बढ़ रहा है और यहाँ पर दोस्तों 22 के कंपेरिजन में हमें 18% के आसपास की ग्रोथ देखने को मिल रही है। रेवेन्यू में 18.22% की ग्रोथ हमें 22 के कंपैरिजन में देखने को मिल रही है। तो रेवेन्यू में भी दोस्तों अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। और यहाँ पर दोस्तों लेटेस्ट क्वार्टर में भी कंपनी ने अठारह सौ पचानवे एक सात करोड़ रुपए का रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 2021 में तीन सौ चालीस पॉइंट चार छह करोड़ रुपए था, जो दोस्तों 22 में बढ़कर चार सौ छियालीस पॉइंट दो जीरो करोड़ रुपए हो गया और यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 2023 में बढ़कर पाँच सौ पैंतालीस पॉइंट तीन चार करोड़ रुपए हो चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं प्रॉफिट में भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है और यहाँ पर दोस्तों 22 से कंपेयर करेंगे तो 22 के कंपैरिजन में दोस्तों हमें 22.22% की ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि दोस्तों काफी अच्छी ग्रोथ है। अगर किसी कंपनी के प्रॉफिट में 15% से ऊपर की ग्रोथ आती है तो वो दोस्तों काफी अच्छी मानी जाती है। यहाँ पर दोस्तों हमें 20% से ऊपर की ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि दोस्तों काफी अच्छी बात है। और लेटेस्ट क्वार्टर में भी दोस्तों कंपनी ने पाँच सौ सैंतालीस पॉइंट आठ आठ करोड़ रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि दोस्तों एक अच्छा फिगर है। कंपनी का नेटवर्थ बयालीस सौ उनपचास पॉइंट एक जीरो करोड़ रुपए है और इस कंपनी पर टोटल बोरिंग्स तेरह हजार एक सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच नौ करोड़ रुपए है, जो कि दोस्तों एक यहाँ पर फाइनेंस कंपनी है, उसके लिए यहाँ पर डेट उतना ज़्यादा मायने नहीं रखता है, क्योंकि दोस्तों फाइनेंस कंपनी होती है वो बोरोइंग्स लेती है और बोरोइंग्स देती है, किसी दूसरी कंपनी से वो उधार लेती है और कस्टमर्स को उधार देती है। तो यहाँ पर दोस्तों बोरोइंग थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, लेकिन वो उतना बड़ा कंसर्न नहीं होता। फाइनेंस कंपनी के पास बोरोइंग्स थोड़ा सा ज़्यादा ही होता है, तो इसको दोस्तों हमें यहाँ पर ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है। ओवरऑल यहाँ पर दोस्तों फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं, यहाँ पर रेवेन्यू अच्छा है, कंपनी की एसेट्स भी लगातार बढ़ रही है और यहाँ पर दोस्तों कंपनी का जो प्रॉफिट है वो भी लगातार बढ़ रहा है। तो ओवरऑल दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के वैल्यूएशन को देखें तो यहाँ पर दोस्तों इस कंपनी का जो पी रेशियो है वो 22.8 है, पोस्ट आईपीओ 18.39 रहेगा। ईपीएस यहाँ पर 13.81 पर इक्विटी शेयर है, जो कि दोस्तों पोस्ट आईपीओ 17.13 रुपीज पर इक्विटी शेयर रहने वाला है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ 18.4% है, यानी 15% से ऊपर है, जो कि दोस्तों काफी अच्छी बात है। डेट टू इक्विटी रेशियो देखें तो यहाँ पर 3.1 है। ऑलरेडी मैंने दोस्तों आपको बता दिया है कि जो फाइनेंस कंपनी होती है उनका डेट थोड़ा सा ज़्यादा होता है, तो इसको दोस्तों यहाँ पर हमें देखना नहीं है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों हम फाइनेंस कंपनी के मामले में डेट टू इक्विटी रेशियो को नहीं देखते हैं। रिटर्न ऑन नेटवर्थ यहाँ पर 12.9% है, 15% से थोड़ा सा कम है और यहाँ पर प्रॉफिट टू बुक वैल्यू 2.93 है। तो यहाँ पर दोस्तों रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पर अच्छा दिख रहा है, रिटर्न ऑन नेटवर्थ थोड़ा सा कम है, लेकिन दोस्तों ओवरऑल यहाँ पर कंपनी की जो ग्रोथ है वो आने वाले दिनों में हो सकती है, क्योंकि दोस्तों कंपनी ने न्यू ब्रांचेज भी यहाँ पर लॉन्च करी है और कस्टमर बेस को भी कंपनी ने बढ़ाया। तो आने वाले दिनों में दोस्तों रेवेन्यू भी बढ़ सकती है और उससे दोस्तों प्रॉफिट मार्जिन भी कंपनी का बढ़ने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें रिटर्न ऑन इक्विटी की वैल्यू भी आने वाले दिनों में थोड़ी सी बेहतर देखने को मिलेगी, रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी हमें थोड़ा सा बेहतर देखने को मिल सकता है। तो ओवरऑल दोस्तों यहाँ पर वैल्यूएशन भी काफी अच्छा दिख रहा है, ग्रोथ उतनी ज्यादा नहीं है, लेकिन दोस्तों एक रिलायबल ग्रोथ यहाँ पर हम कह सकते हैं। और इसका दोस्तों हम पीयर कंपैरिजन करके भी देख लेते हैं, जिससे हमें पता चलेगा कि कंपनी ने जो प्राइस बैंड अनाउंस किया है वो कहीं महँगा तो नहीं है, वो दोस्तों हमें पीयर कंपैरिजन से ही पता चलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों इस कंपनी का पीयर कंपैरिजन देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों जो इसकी पीयर कंपनी है वो है Aptus value housing finance limited. इसका जो पी है वो 31 के आसपास है। आवास फाइनेंशियर्स लिमिटेड है जो दोस्तों 28 के पी पर लिस्ट है।
Home first finance company India limited है जो कि दोस्तों 34 के पी पर लिस्ट है और India shelter finance corporation limited है जो कि दोस्तों 33 के पी पर लिस्ट है। तो यहाँ पर दोस्तों हम पीयर कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों कहीं ना कहीं कंपनी थोड़ी सी सस्ते वैल्यूएशन पर दिख रही है। एक अट्रैक्टिव वैल्यूएशन कंपनी ने अनाउंस किया है और यहाँ पर दोस्तों प्राइस बैंड भी कंपनी ने काफी सोच समझ कर अनाउंस किया है, जो कि दोस्तों पीयर कंपेरिजन में कहीं ना कहीं सस्टेन होता हुआ दिख रहा है। तो पीयर कंपेरिजन में कहीं ना कहीं कंपनी ने बहुत ही सोच समझकर अपना प्राइस बैंड अनाउंस किया है, जो कि दोस्तों काफी अच्छे प्राइस पर ये आईपीओ दिख रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों वैल्यूएशन काफी अट्रैक्टिव दिख रहा है कंपनी का और यहाँ पर दोस्तों कंपनी की जो ग्रोथ है वो भी काफी अच्छी है, कंपनी के फाइनेंशियल्स भी काफी अच्छे हैं। इसके बाद दोस्तों इस आईपीओ के ऑब्जेक्ट्स की बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने आईपीओ लाने के दो ऑब्जेक्ट्स बताए हैं। इसमें दोस्तों एक है कैपिटल रिक्वायरमेंट और दूसरा यहाँ पर है जनरल कॉर्पोरेट पर्पजेज। और इस आईपीओ के रजिस्ट्रार की बात करें तो इस आईपीओ का रजिस्ट्रार है के फिनटेक टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट भी मेंशन कर रखी है, तो जिससे दोस्तों इसका अलॉटमेंट आता है तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना अलॉटमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपको इस आईपीओ में अलॉटमेंट मिला है या नहीं मिला। अब हम दोस्तों अंत में इस आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम भी देख लेते हैं, जिससे हमें पता चलेगा कि इस आईपीओ की ग्रे मार्केट में डिमांड कैसी है, इस आईपीओ का ग्रे मार्केट ट्रेंड किस प्रकार का चल रहा है और इस आईपीओ में हम कितना लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों इस आईपीओ का जो ग्रे मार्केट ट्रेंड है वो यहाँ पर हमें अपसाइड में देखने को मिल रहा है। 20% के आसपास की डिमांड थी, उसके बाद दोस्तों थोड़ी सी कम हुई, लेकिन दोस्तों आज के दिन जो इसकी डिमांड है वो 23% के आसपास देखने को मिल रही है। यहाँ पर दोस्तों इस आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम 73 रुपये पर शेयर चल रहा है, जो कि दोस्तों 23% के आसपास है। तो यहाँ पर 20% से ऊपर की डिमांड हमें इस आईपीओ में देखने को मिल रही है। और दोस्तों किसी आईपीओ में अगर 20% से ऊपर की डिमांड होती है तो वो लिस्टिंग गेन के हिसाब से अच्छा हो सकता है, उसमें दोस्तों एक अच्छा लिस्टिंग गेन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों 100% बिल्कुल भी रिलाई नहीं करना है, ग्रे मार्केट का हमें ट्रेंड देखना है, लेकिन दोस्तों 100% उस पर रिलाई करके उसके बेस पर हमें डिसीजन बिल्कुल भी नहीं लेना है। डिसीजन लेने के लिए दोस्तों हमें कंपनी के फाइनेंशियल्स एंड फंडामेंटल्स देखने हैं, उनको डीपली एनालाइज करना है, कंपनी के बिजनेस मॉडल को देखना है और उसके बाद ही दोस्तों हमें आईपीओ में अप्लाई करने का डिसीजन लेना है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको डीप एनालिसिस करना पड़ेगा। अगर आप लिस्टिंग इनके हिसाब से देख रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप थोड़ा बहुत आइडिया ग्रे मार्केट से ले सकते हैं, लेकिन उसकी भी दोस्तों 100% रिलायबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि दोस्तों ग्रे मार्केट में जिन आईपीओ की अच्छी डिमांड होती है वो भी दोस्तों कम पर लिस्ट हो सकते हैं। तो दोस्तों आपको सोच समझकर अपना डिसीजन लेना है। यहाँ पर ग्रे मार्केट में डिमांड अच्छी है, लिस्टिंग इन हो सकता है, लेकिन इसकी 100% गारंटी बिल्कुल भी नहीं है। तो इस प्रकार दोस्तों ये आईपीओ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी जो कि दोस्तों मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें ताकि आपको फ्यूचर में भी आईपीओ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग, देखते रहिए Wealth Riser.